सुप्रीम कोट में सेम सेक्स मैरिज को लेकर बड़ी बहस चल रही है। बहुत सारे लोग इस शब्द से परिचत होंगे और बहुतों को इसके बार में पता नहीं होगा। LGBTQ में L का मतलब है लेजबियन। अगर एक महला या लड़की का जुकाव या आकर्शन दूसरी महला या लड़की की तरफ होता है तो इनने लेजबियन कहा जाता है। इसमें दोनों पार्टनर महला ही होती हैं, दोनों पार्टनर के बीच संबंद सारे रिक, रोमैंटिक या भावनात्मक स्तर पर हो सकते हैं। इसमें काई बार एक पार्टनर का लोग या पर्सनालिटी पुरुष की तरह हो सकती है। जाता है। पैदा होते वक्त कुछ और था और वो बड़ा होकर खुद को उलट महसूस करने लगा। जैसे एक इनसान पैदा होते वक्त लड़की था लेकिन बड़े होने पर वो लड़के जैसा महसूस करने लगा। इसी तरह कोई इनसान पैदा होते वक्त लड़का था लेकिन बड़े होने पर वो खुद को महिला की तरह महसूस करने लगा। ऐसे लोगों में हार्मोन की गड़बडी या किसी दूसरी वर्जा से दोनों लिंक के गुण आ जाते हैं। लेकर बहुत सारे सवाल हों। LGBTQ में अब IA Plus जुड़कर LGBTQIA Plus हो गया है। इसमें I का मतलब है Intersex मतलब ऐसे लोग जिनमें एक से अधिक योन विशेशताएं होती हैं। ये विशेशताएं जेनिटल से लेकर Internal Reproductive System और Chromosomes में हो सकती हैं। ये पुरुष या महिला के शरीर की आम अवधारना के बाहर होती है। LGBTQIA Plus में A का मतलब है A Sexual मतलब ऐसे लोग जो किसी भी तरह के Sexual आकर्शन को महसूस नहीं करते हैं। इसी तरह Plus का मतलब है ऐसे लोग जिनकी लेंगिक पहचान या Sexual Orientation को किसी भी तरह से शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता हो। बेरहाल आपको अमारी खबर कैसी लगी कॉमेंट सेक्शन पर ज़रूर बताएं। देश अविदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहे हैं ठीविनान भारत वर्ष।